Hello friends! आप देख रहे हैं YouTube चैनल Chemistry with Car और आज का lecture में हम देखने हैं Inol Content क्या होता है Inol content Inol content का मतलब है कि percentage of Inol पद भर हम इसका meaning समझते हैं क्या होता है Inol content का मतलब देखो एक acetone है किसी वेसल में acetone रखा हुआ है तो तुम जानते हो कि यह जो acetone है इसका कुछ portion inol में convert होगा और inol के साथ dynamic equilibrium में आ जाएगा ठीक है तो चुके equilibrium आया तो इसका कुछ equilibrium constant होगा इसका equilibrium constant 6 in to 10 to the power minus 9 है इसी तरह किसी दूसरे वेसल में अगर acetaldehyde है इसका भी कुछ form inol में convert होगा और फिर dynamic equilibrium में आ जाएगा acid रहेगा तो जल्दी equilibrium आएगा बेस रहेगा तो जल्दी equilibrium आएगा acid base कोई नहीं रहेगा तो थोड़ा लेट से equilibrium आएगा equilibrium तो आएगा इसका equilibrium constant 6 in to 10 to the power minus 7 है at 25 degree Celsius in aqueous medium ठीक है aqueous medium में 25 degree Celsius पे इसका equilibrium constant यह है इसका equilibrium constant यह है temperature क्यों बता है temperature बदल देंगे तो equilibrium constant बदल जाएगा ठीक है अब देखो सोचो इस reaction का equilibrium constant 6 in to 10 to the power minus 9 है इसका क्या मतलब है कि product यह equilibrium constant बहुत कम है equilibrium constant क्या होता है product का concentration divided by reaction का concentration और उसका value बहुत कम है इसका equilibrium constant भी बहुत कम बना है इसका equilibrium constant भी बहुत कम है इसका मतलब इसका product भी बहुत कम बना है मतलब यह in all भी vessel में बहुत कम है कितना कम है लेखो यह equilibrium constant 10 to the power minus 9 10 to the power minus 7 का order है मतलब यह बहुत कम है यह बहुत कम है 0.00001% 0.00001% के आस पास इस तरह से मतलब यह 99.99% के अबब है यह 99.99% के अबब है और यह 0.01% से भी कम है यह दोनों बट सवाल यह नहीं है सवाल यह है कि जिस vessel में यह पड़ा है उसमें inol का percentage आर दुसरे vessel में जिसमें यह पड़ा है उसमें inol का percentage same temperature, same solvent के case में, किसमें inol का percentage जाता है तो इस data को देखकर तो हम बदा ही सकते हैं कि चूशल के इक equilibrium constant नीचे वाला equilibrium constant बड़ा कि उपर वाला बड़ा नीचे वाले के एकलोडियम कॉंस्टेंट बढ़ा, 10 to the power minus 7, 10 to the power minus 9, यह छोटा है, तो नीचे वाले के एकलोडियम कॉंस्टेंट बढ़ा है, इसका मतलब इसका कंसंट्रेशन, इसके कंसंट्रेशन से ज़्यादा है, नहीं, इसका कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा तभी, त तो इसका इकलोडियम कॉंस्टेंट कम, इसका इकलोडियम कॉंस्टेंट ज्यादा, मतलब यहां पॉड़क ज्यादा बना है, तब भी बहुत कम बना है, दोनों का पॉड़क बहुत बहुत कम, लेकिन ये दोनों में इसका पॉड़क ज्यादा, तो हम बोलेंगे कि acetaldehyde का inol content ज़्यादा है acetone के respect में हम बोलेंगे inol content या percentage of inol इसका ज़्यादा है acetone के respect में ठीक है यह है inol content का मतला एक छोटा सा example और लेते हैं अगर हम तुमसे बोलें कि बताओ एक compound है यह और एक दुसरा compound है यह दोनों में किसका inol content ज़्यादा तो दोनों का inol पहले बनाओ इसका जब inol बनाएंगे तो यह आए ज़्यादा और इसका inol यह अब तुम बताओ डेटा नहीं पता है बट क्या हम बता सकते हैं कि किसका इसका eclodium constant ज़्यादा होगा इसका eclodium constant ज़्यादा होगा क्यूं क्यूंकि देखो यह जो product बना है इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे keto ज़्यादा stable यह inol ज़्यादा stable यह ज़्यादा stable यह ज़्यादा stable है इस दोनों में तो यह ज़्यादा बनेगा बट यहाँ पे ऐसा कोई stabilizing factor कुछ special चीज नहीं है इसका मतलब normal inol काम stable होता है keto से यहाँ पे क्या हुआ इनol यहाँ पे जो इनol है ज़्यादा stable है keto से और यहाँ पे जो इनol है काम stable है keto से मतलब यह दोनों में यह ज़्यादा stable मतलब इसका equilibrium constant बहुत ज्यादा और यह दोनों में यह काम stable इसका equilibrium constant बहुत कम तो पुछा जा सकता है इस दोनों में किसका equilibrium constant ज्यादा ऊपर वाले का equilibrium कर दोनों में इन ओल कंटेंट किसका जादा उपर वाले में इन ओल कंटेंट जादा ठीक है अब सवाल है हम कैसे देख के बोलेंगे सब किसका इन ओल कंटेंट जादा सिम्पल सा बात है जिसका इन ओल जादा स्टेवल होगा उसका इन ओल कंटेंट जादा इन ओल जादा स्टेवल किस बेसिस पर बोलेंगे देखो या तो इन ओल जादा स्टेवल देख लो या इन ओल जादा स्टेवल देख लो दुनों से कोई देख लो ठीक है अब तुम को लगए है कि इनॉल इनॉलेट कंट्राडिक्ट करेगा नहीं करेगा कंट्राडिक्ट तुम्हारे केसिस में जो क्वेशन पूछा जाए तो उसमें कंट्राडिक्ट नहीं करेगा इनॉल के st talent की चेक करो ठीक है अब देखो है इसके बाद आते हैं कश और ञार्जामपल पह जेनरली इनॉल का परसेंटेज बहुत कां होता है कि टटो के से में बट कुछ निया बट कंच्छ चे लमकल है जिसमें इनॉल कीटो से जाधा स्टेवल होता है या I कुछे cases हैं देखो हम फिर से बोल रहे हैं इनॉल का percentage keto के respect में बहुत बहुत कम 0.001% 0.01% ऐसे होता है बट कुछ cases में इनॉल का percentage थोड़ा ठीक ठाक होता है थोड़ा ठीक ठाक होने का मतलब कीटो से जादा नहीं 5% 10% ऐसे तो उसमें हम क्या बोलेंगे कि इनॉल का percentage ठीक ठा है कि इनॉल ही कीटो पर डॉमिनेट कर गया है उसी में से एक ही है यहां पर आल्मोस्ट हैंडेड परसेंट इनॉल होता है कीटो निगलेज़ेवर होता है क्योंकि अर्मेटिक हो जाता है इसके वैस ठीक है दो एक जामपल और देखते हैं है यह है टू फोर पेंटेन डाइड डाइड एक दो तिम चार पांच पेंटेन टू फोर्स iritual14e इसका इनल बनाते हैं इधर भी हाइडरोजन है इधर भी हाइडरोजन है बट इधर से निकालेंगे तो जो निगेटिव चार्ज़ होगा दोनों तरफ रेजनेस करेगा इसलिए heum इनॉलेट जो बनाएंगे, यहीं वाला बनाएंगे, इधर और आने देते हैं, यहां निगेटिव चार्ज लाते हैं, इस तरह से यह हो गया, इनॉल, और इधर मिधाई, ठीक है, तुमको लगेगा, किसर आपने तो बोला था, एसीट के केस में कुछ और, बेस के केस में कि यहां से एच निकलेगा, बेस रहाएगा तो, बेस तो एसीट का हाइडोजन खोजएगा, लेस से जादा है, इस से ज zinc की है, क्योंकि यहां से एच निकलेगा निगेटिव चार्ज यहाँ पर बनेगा, बनेज़ेगा तो निगेटिव चार्ज जाएगा, फिर solvent से यहे बनाते तो, acidic media में देखते, acidic media में, acidic media में inolate के stability नहीं देखा जाता है, inol के stability देखा जाता है, तो inol भी इधर वाला ही जादा stable होगा क्योंकि इधर जब inol बनाओगे तो यह double bond इसके साथ conjugation में होगा और conjugation से stability बढ़ता है तो इसका inol यहीं बनेगा इसी तरह से जब इसका बात करेंगे हम यह रुख जाते हैं पहले इसको confirm कर लेते हैं इसका जो inol है इसमें यहाँ पे hydrogen bonding हो जाता है और देखो conjugation भी हो गया यहाँ conjugation भी नहीं था यहाँ conjugation भी हो गया यहाँ से लेके यहाँ तक resonance conjugation से भी इस stability बढ़ता है क्या यहाँ पे advantage मिला conjugation conjugation भी हो गया hydrogen bonding भी हो गया ठीक है तो hydrogen bonding भी तो stabilize करता है hydrogen bonding के कारण भी तो energy release होता है तो hydrogen bonding से भी stabilize हुआ conjugation भी आ गया overall यह सब effect मिला के inol का percentage keto के respect में बढ़ जाता है और यह वो जाता है यह जो inol है यह 76% हो जाता है बाकि यह keto रह जाता है मतलब यहाँ पे inol का stability inol का stability keto से जाता है due to conjugation and hydrogen bonding इस वैसे inol का percentage 76% हो जाता है in liquid condition मतलब लिक्विड मतलब जब इसको pure form में रखेंगे और liquid रखेंगे तो कोई और solvent नहीं वाट टार रही है नहीं और कोई solvent देंगे तो नहीं क्योंकि solvent का भी effect inol content पे होता है तो हम उसको अभी discuss नहीं किये है हम इसको pure form में लिक्विड फॉर्म में तब यह 76% आया है ठीक है अब जड़ा गौर करो इसमें देखो इसमें भी यहाँ पे inol दो दो possible है यहाँ से एच पलस निकलके देखो निकलेगा तो यहीं से एच पलस को कि यहाँ से एच पलस निकलेगा दोनो तरह फ्रेजमेंच करेगा यहाँ पे जब इनol बनाओगे तो देखो दो इनol हम बनाते हैं OH 0000 0080 एक इनol यह हुआ और दूसरा इनol जो हुआ 0000 00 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 कि यहां तो Conjugation यहां भी, Conjugation तो यहां पे भी, और Hydrogen Warning भी यहां पे, इस वैसे इसका percentage भी ठीक ठाक हो जाता है, बट यह ठीक ठाक होने के बाब चूद भी 8% ही रहता है, 8%, 8% बस बाकी इस फॉर्म में रहता है, ठीक है, अब जरा गौर करो, यह नहीं बताया जा सकता है, कि Hydrogen Bonding और Conjugation के कारण, percentage 50% से बढ़ जाएगा, कि 50% से कम रहेगा, जिस यहां 76 हो गया, यहां 8% है, यहां बढ़ के 50 से जादा नहीं हुआ, यह नहीं बताया जा सकता है, compare किया जा सकता है, दो compound के case में, in all का percentage, किसमे in all परसेंटेज जादा और किसमे in all परसेंटेज का, यह compare किया जा सकता है, ठीक है, तो उसको हम देखते हैं, अभी, बट उसको देखने से पहले, एक हम question, दो तिन example देखते हैं, जिसमें in all का percentage, कीटो से जादा हो जाता है, ठीक है, यहां पर जर अगौर करो, हलाकि जो भी हमने example लिया है, सब pure liquid में लिया है, कोई solvent नहीं हमने use किया है, क्योंकि solvent यूज करने से भी in all content पर effect परता है, देखो, यह जो ketone है, यह diketone है, और यह diketone है, दोनों में एक खास बात है, इसका जो in all होता है, यह 100%, मतलब यह किसी vessel में है, तो almost इसी form में रहेगा, जबकि इसका in all, 5.6 into 10 to the power minus 3% काने का मतलब, एक ही जैसा दिखने वाला चीज, यहाँ पे in all content बहुत जादा, और यहाँ पे in all content बहुत काम, ऐसा क्यों, explanation दिया जाता है, कि यहाँ पे होता क्या है, यहाँ पे minus delta, और यहाँ पे plus delta, यहाँ पे plus delta, यहाँ पे plus delta, oxygen का higher electronegativity के कारण, जिसके बज़से, इसके और इसमें negative, negative के बीच में repulsion, यहाँ पे repulsion बहुत जादा होता है, यहाँ पे जो repulsion है, repulsion बहुत जादा होता है, इस repulsion को कम करने के लिए, एक किटो in all में convert हो गया, जिसके बज़से, यहाँ पे plus delta आ गया, और यहाँ पे minus delta आ गया, minus delta तो था, और यहाँ पे oxygen के साथ hydrogen जुड़ा होता, तो plus delta है, इसके बज़से, इस दोनों के बीच जो repulsion negative negative के कारण हो रहा था बो repulsion कम हो गया, बलकि attraction शुरू हो गया, जिसके बज़से यह unstable था, negative negative repulsion के कारण, जबकि यह positive negative attraction हो गया, इस बज़से यह form में रहता ही नहीं है, यह इस form में convert हो जाता है, इसलिए इस compound का almost 100% in all के form में ही होता है, ठीक है, दूसरा case देखते हैं, इसका, इसमें क्या होता ह है, कि इसका in all अगर बनाओगे, तो देखो, in all हमने बनाया है, और यहां पे hydrogen bond भी होगा, लेकिन होता क्या है, इसमें यह जो section है, यहां पे जो minus delta है, और यहां जो minus delta है, इसके बीच में repulsion नहीं होता जादा, क्यों नहीं होता repulsion जादा, क्योंकि, actually, तुम बो लोग एक सर इसको ऐसे क्यों बनाए, आप ऐसे बनाते हैं, ऐसे बनाते हैं, minus delta, minus delta, repulsion होता खुब शारा, लेकिन यह ऐसे बनाएंगे, तब भी, यह ऐसे नहीं रहेगा, ऐसे convert हो जाएगा, इस single bond के बाट, rotate कर जाएगा, rotate करने से यह इस form में आ जाएगा, और इस form में आने से, इस case के बीच रिपल्सन क्या हो गया, कम हो गया, निगेटिव, निगेटिव चार्ज के बीच में रिपल्सन कम हो गया, दूर हो गया, तो जब रिपल्सन कम ही हो गया, तो इनॉल में क्यों convert होगा, फिर तो keto ज्यादा stable होता ही है, तो keto ज्यादा stable है, तुम बोलोगे, hydrogen bonding आ रहा थ सर ठीक है hydrogen bonding आ रहा था तो hydrogen bonding से थोड़ा stabilize हुआ होगा यहां पर यहां पर hydrogen bonding नहीं है बट ketone का bond energy भी तो बहुँ जादा होता है जिसके बैसे keto stable होता है तो hydrogen bonding होने के बागजूद भी इनॉल जादा stable नहीं हो पाया बोलोगगे कंजूगेशन भी है सर कंजूगेशन तो यहां भी है नहीं तो अब ज़रा गौर करो देखो चीजें यह बहुत हद तक experimental है ज़रा देखो यहां पर hydrogen bonding होने के बाद भी percentage इनॉल का बहुत कम रह गया गौर करना एक और important चीज यहां पे इनॉल बने गए क्यों कि टो जादा stable होता है इनॉल तो मजबुरी में बनता है जब कीटो ऑनस्टेबल होता है तो इनॉल बनता है या इनॉल में कोई additional stabilizing factor आ जाता है तब inol बनता है यहां किटो में कोई problem ही नहीं है keto form में ही रहेगा inol बनता तो थोड़ा hydrogen bonding आता बट hydrogen bonding से इतना stabilized नहीं होगा जितना यहां bond energy से stabilized था इसलिए keto form में ही रहेगा जबकि यह किस form में रहेगा inol form में रहेगा ठीक है एक बड़ देख लो बहुँ ज़्यादा इस पर stress देने का जरूरत नहीं है दुसरा एक example देखो यह इसमें तो अभी कुई दर पहले हमने बता दिया यह इसका जो inol form है almost 100% होता है बजह aromatic होने के बजह से एक और एक जामपल देखो इधार यहाँ पे इसका जो inol form है almost 95% होता है और यह 5% फिर यहाँ inol जादा stable है क्यों inol जादा stable है एक्सेप्शनल चीज़ें ला रहे हैं यहाँ पर यहाँ पे 95% inol है क्यों जरा गौर करो यहाँ इस carbon का hyvideation क्या है इस carbon का hyvideation इस carbon का hyvideation is sp3 है sp3 है मतलब यहाँ पर यह जो bulky group है दो दो जो bulky group है यह दोनों bulky group कितना angle पे 109 पे एक 109 पे bulky group repulsion नहीं करेगा और यहाँ पर वहीं bulky group inol बन जाने से इस दोनों bulky group के बीच में angle कितना हो गया है 120 यहाँ जो angle है यहाँ जो bond angle है एक 109 है यहाँ उसी दोनों bulky group के बीच में यह वाला जो angle है यहाँ पे कितना है 120 रिपल्सन यहाँ कम हो गया रिपल्सन कम करने के लिए यह compound keto compound inol में convert हो गया और इस तरह से inol ज्यादा stable हो गया इस पैसे यह 95% inol form में रहता है ठीक है कौन-कौन compound है जिसका inol ज्यादा stable इसका almost 100% इसका 90% रिपल्सन कम हुआ है यहाँ पे यहाँ पे क्या आया है यहाँ पे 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 क्या हुआ हुआ है रिपल्सन कम हुआ है बॉर्ड एंगल इसके 20 का एंगल 120 और यह एंगल 109 क्योंकि यह कि याहां पर रिपल्सन कम है इसलिए यह ज्यादा स्टेबल इसका परसेन्टज लागा ठीक है यहाँ पर क्या था इसके इसके बीच में negative-n नीगेटिव के चार्ज के बीच में रिपल्सन था इस बैसे एक उनल बन गया इनल बनने से हाइडोजेन जूड सूड गया आउक्सिजन के साथ हाइडोजेन जूड लिया ऊक्सिजन अपने कर फियर gim Map रिपल्स एक प्रूज्टोटी sound तो फिर इनॉल क्यों बनेगा hydrogen bonding से स्टेवलाइज जरूर हुआ इनॉल बट hydrogen bonding का effect कितना नहीं रहा जो यहां bond energy को overcome कर सके इसलिए इस फॉर्म में इसका percentage जादा और इनॉल का percentage बस 5.6 into 10 to the power minus 3% ठीक है इसके बाद बरते हैं एक question के तरफ एक question है यह compound है एक दो तीन चार पांच हालांकि इसका direct relation हमने किसी books में नहीं देखा standard text में कहीं कहीं से collect करके हमने लाया इसको इस sum में मतलब दो example एक book से दो example एक book से इस तरह से इस sum में पूछा जाए किसका inol content जाता है तो simple जो acid hydrogen है उसको निकालो पले inolate बनाओ acid hydrogen इसका ये वाला है इसका acid hydrogen ये है ये न इसका acid hydrogen ये है इसका ये है इसका ये है acid hydrogen निकालोगे तो इस तरह से बनेगा अब इस sum में सबसे ज़्यादा stable कौन इसका resonance दोनों side होगा इसका resonance दोनों side सबका resonance दोनों side अब जड़ा गौड करो इसका plus i इसका कौन सा effect है plus i effect है इसका sorry इसका plus i यहाँ पे ये दोनों का plus i इसका plus i इसका plus r इसका plus r इसका plus r गौड करना ज़रा plus i से इसको de-stabilize करेगा, plus i से इसको de-stabilize करेगा, plus i से इसको de-stabilize करेगा साथ-साथ इसका plus i से यह de-stabilize होगा और यह plus r हमने लिखा है यहाँ पे resonance करेगा और ज़रा सोचो यह जो loan pair है इसके साथ resonance करेगा जिसके बज़े से इस loan pair को resonance करने कम होगा कम मिलेगा यहाँ पे इधर से भी stable bond के साथ resonance होगा इधर से भी stable bond के साथ resonance होगा तो इसको resonance करने कम होगा दोनों तरफ कम मिलेगा अब तुम खुद बताओ यह sum में सबसे ज़्यादा stable कौन यहाँ दोनों तरफ resonance में दिक्कत है यहां एक तरफ resonance में दिकत है, यहां किसी साई resonance में दिकत नहीं है, लेकिन plus i से इसको destabilize किये हुए, यहां किसी तरफ resonance में दिकत नहीं है, और कोई destabilizing factor नहीं। इसका conjugate base ही तो है इसका conjugate base यह है और जिसका conjugate base ज्यादा stable होता है यह ज्यादा होता है इनॉलेट ज्यादा stable तो इनॉल ज्यादा बनेगा इनॉल ज्यादा बनेगा तो इनॉल content ज्यादा होगा तो इसका stability ज्यादा इस वैसे इधर की बात करें तो यह है ACID का strength का order ACID का strength और यहीं किसका train हो जाएगा इनॉल content का या percentage of in all का ठीक है इसके बाद चलते हैं next lecture में अब इस लेक्चर में बस इतना ही अगले lecture में हम देखेंगे solvent effect ठीक है अब भी काद्यू लेक्चर हमने देखा इसको summarize कर लेते हैं एक बाता है और फिर से देखो हमने क्या बोला in all content का मतलब क्या होता है in all content का मतलब होता है कोई vessel में कोई ketone रखे हो तो उसका कुछ form in all में जाएगा तो वो in all कितना percent बना वहीं in all content दो कंपोंड में in all content किसका ज़ादा होगा यह compare किया जाता है तो in all जिसका ज़ाद लिवाता है किन्वारी चीजों से decide होता है in all का stability aromatic aromaticập को जाने से ज़्यादा स्टेबल हो जाता है hydrogen bonding हो जाने से इनल ज़्यादा स्टेबल हो जाता है जड़ा गौर करो, इस cases में inol 100% almost, इस cases में inol almost 0.001%, मतलब बहुत कम, यहाँ पर क्यों 100% inol हो गया, क्योंकि inol, inol जो है, वह aromatic है, ठीक है, इसी तरह से अगले परिद में हमने देखा, दो special compound को लिया, एक compound जिसमें 76% inol, क्यों inol से 76% क्योंकि इसमें conjugation भी है, यह double bond, यह ज स्टेबल हुआ, तो conjugation के कारण, और hydrogen bonding के कारण, यह जो inol है, इतना जाद स्टेबल हो जाता है, इसका percentage 76% हो जाता है, मतलब किसी container में 2,4.10 die on रखोगे, तो इसका 76% inol में convert हो जाएगा, अगर liquid phase में रखते हो, 25 degree Celsius पे तो, बीटा कीटो इस्टर, नाम से किलियर है, यह alpha position यह बीटा position, बीटा इसके लिए, इस्टर के लिए alpha बीटा, बीटा पर कीटोन है, इसलिए बीटा कीटो, इस्टर बोलेंगे इसको, इस compound का, अगर हम inol बनाते हैं, तो यह दो बनता है, बट इस दोनों में major inol उपर वाला होगा, क्योंकि यह जो double bond हो होता है, इस्टर वा inolization में जाएगा, inol बना, यहाँ पर inol 8% होता है, मतलब hydrogen bonding भी है, conjugation भी है, बट यह दोनों का effect होने के बाद भी, इसका 8% ही बनता है, ठीक है, इस ग्रूप के करण ऐसा होता है, ठीक है, तो इस पर बहुत जादा स्टेज देने का जरूद नहीं, थोड़ा थोड़ा करें, next का, तो यह एक example लिया था, जिसका inol content बहुत कम, बट इसका inol content बहुत जादा था, इसी तरह यहाँ पर inol content बहुत जादा, क्यों हुआ, क्योंकि inol बनने से repulsion इस दो बलकी group के बीच में काम हो जाता है, ठीक है, यहाँ पर तो पहले वाला example ही हमने copy किया है, इसके बाद हमने question लिया, इसमें inol content किसका ज्यादा, inol content उसका ज्यादा होगा, जिसके पास hydrogen ज्यादा acidic होगा, इसका hydrogen ज्यादा acidic था, इसलिए इसका inol content ज्यादा है, ठीक है, अगले lecture में हम देखेंगे solvent effect, अभी फिरा इतना ही, ठेंक्यू